What's up guys, I hope you are doing well. I am VeeR, welcome to StudY LoveR family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। ये काफी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट बात है और यहाँ पर आप लोगों को एक ऐसी चीज जानने को मिलेगी जो कि आप लोगों के पास में होते हुए भी आप लोग उसको इग्नोर करते हैं। बोला जा रहा है कि जब हम लोग अपने भगवान, अल्लाह, गॉड जो भी आप लोग बोले उसके साथ में कनेक्ट होते हैं तो आप लोग किसी फोन की जरूरत नहीं पड़ती है कि आप लोगों को उनसे बात करनी है। क्या कभी आप लोगों ने फोन पर भगवान से बात की है, या फिर क्या आप लोगों ने फोन पर बात के करने के बजाय क्या फेसबुक पर भगवान आपके फ्रेंड हैं, क्या कोई ट्विटर पर आप लोग भगवान को फॉलो कर रहे हैं? ये सारी चीजें कोई भी नहीं है, पर फिर भी आप लोग भगवान के साथ में बातें करते हैं, अल्लाह के साथ में बातें करते हैं, गॉड के साथ में बातें करते हैं, आप उनका ये फ्रेंड के तरीके से उनके साथ में बात करते हैं और एक तरीके से उनको फॉलो भी करते हैं, जबकि उनको कोई सोशल मीडिया हैंडल भी नहीं है। तो यहाँ पर बात की जा रही है एक पर्टिकुलर ट्रस्ट की, एक पर्टिकुलर विश्वास की, जो कि आप लोगों के अंदर होता है। पर लेकिन आज की दुनिया में हम लोग हजारों लाखों फ्रेंड होते हैं फेसबुक पर, पर लेकिन क्या आप लोगों को लगता है अगर किसी की जरूरत पड़े तो टाइम पर वो आप लोगों के पास में खड़ा होगा? तो आज की डेट में जो दुनिया जाती जा रही है ना, वो एक अलग ही डायरेक्शन में चल रही है। जो एक्चुअल में जो रिलेशन का मीनिंग होता है उनको कहीं ना कहीं वीक करते हुए जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि जो कोविड नाइन्टीन की वजह से एक अपॉर्चुनिटी मिली है हम लोग को एक साथ में रहने की, लाइफ को एंजॉय करने की, तो हम लोग फिर से उनको एक नई डायरेक्शन दे सकते हैं। आप लोग सोचिएगा जरूर इसके बारे में कि किस तरीके से हम लोग एक तरीके से कनेक्ट रहते हैं इन सब चीज़ों के साथ में। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप लोग के अंदर एक नया सा विश्वास जगाएगी और आप लोग समझ पाएंगे कि इन चीज़ों के बगैर भी जिंदगी चलती है, तो आप लोग के मन में एक शांति और आएगी। वरना इंसान को ऐसा लगता है कि हमेशा कि पता नहीं क्या ऐसा चल रहा है, दुनिया इधर उधर हो रखी है, चौबीस घंटे कभी फेसबुक, कभी व्हाट्सएप, कभी ट्विटर, कभी इंस्टाग्राम, इन्हीं में लगा रहता है। सोचिए कभी इनके बिना भी लाइफ को थोड़ा सा फील करने की कोशिश कीजिए, इससे थोड़ा दूर रहिए। दिन में कम से कम दो चार घंटे तो आप लोगों को एक अलग ही तरीके की ईजीनेस फील होगी, एक अलग तरीके की मन में शांति फील होगी। तो ये चीज भी दिन में कम से कम एक बार फील जरूर किया कीजिए। आज आप लोगों को कोई भी यहाँ पर मैप बेस्ड क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि सैटरडे और सैटरडे आप लोगों का रिवीजन होता है। तो जो भी पांच मैप हम लोगों ने, पांच लेक हम लोगों ने डिस्कस किए वीक में, उनके पांचों लेक के मुझे नाम चाहिए और किस किस कंट्री के बीच में है वो पांचों लेक, तो ये आप लोगों को बताना है। एक तरीके से आप लोगों का रिवीजन हो जाएगा। और अगर लास्ट वीक का भी लग, लिख देंगे आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में तो सोने पर सुहागा हो जाएगा, अगर लास्ट वीक का भी आप लोगों को याद है तो। तो ये सारी चीजें रिवाइज आप लोग करती रहने, तभी आप लोग फाइनल डेस्टिनेशन तक पहुंच जाएंगे। बाकी काफी कुछ शानदार डिस्कस करेंगे आज के the Hindu न्यूज़पेपर में। पर आगे बढ़ने से पहले आज सैटरडे है तो सैटरडे को हम लोग अपना निबंध देख लेते हैं। क्या बात की जा रही है यहां पर? बात की जा रही है कि आज की डेट में टेक्नोलॉजी क्या रोल प्ले कर सकती है हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करने के लिए। आप लोगों से ऐसे ऐसे बड़ी फ्रीक्वेंटली पूछे जा सकते हैं इस बार। रीजन क्या है? कोविड नाइनटीन। तो कोविड नाइनटीन को ध्यान में रखते हुए चाइना में आप लोगों को मैंने डिस्कस किया था आर्टिकल कि किस तरीके से चाइना में आज की डेट में टैकल किया गया कोविड नाइनटीन को। हालांकि जितना किया गया नहीं किया गया वो तो बात की बात है, पर लेकिन चाइना ने काफी ज्यादा यूज किया टेक्नोलॉजी का, लोगों को ट्रेस किया, उनकी स्कैनिंग की, उनके घर तक सारा सामान पहुंचाया, कहीं ड्रोन का यूज़ किया जा रहा है, कहीं टेलीमेडिसिन का यूज़ किया जा रहा है। तो इसी के चलते हमारी कंट्री में जो हेल्थ जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हम लोग कैसे बढ़ा सकते हैं, टेक्नोलॉजी क्या रोल प्ले कर सकती है। तो एक शानदार सा अच्छा सा प्यारा सा आंसर आप लोग यहाँ पर लिखना है, आंसर नहीं सॉरी एसे आप लोगों को लिखना है। और ये जो एसे आप लोग यहाँ पर लिखेंगे, अगर आप लोग SSC और Banking की तैयारी कर रहे हैं तो उसको अपने हिसाब से लिखेगा, इसको ये नहीं है कि वन थाउजेंड शब्द में ही आप लोगों को लिखना है। और अगर आप लोग पीसीएस किसी एग्जाम की स्टेट की तैयारी कर रहे हैं तो उसके हिसाब से लिखेगा। अगर UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोगों को वन थाउजेंड से ये बारह सौ शब्द तक आप लोगों को लिखना है, ठीक है। उसी के हिसाब से चेंज कर लेना। इंटरनेट का यूज कर सकते हैं, जो भी आप लोगों को सुटेबल लगे कोई आर्टिकल आप लोग पढ़ सकते हैं। इसी के साथ में दो दिन होते हैं आप लोगों के पास में, संडे और सैटरडे, तो दो दिन पूरा यूटिलाइज कर कर एक अच्छा सा एसे आप लोग लिखेगा। अगर समझ में नहीं आ रहा है कैसे लिखना है तो ऑलरेडी इसके ऊपर दो वीडियो मैंने बना रखी है आप लोगों की निबंध कैसे लिखना है, वहां से देखिए, उसको लिखना स्टार्ट कीजिए। आंसर राइटिंग के ऊपर भी वीडियो बना रखी है, उनको देखिए कैसे आप लोग लिखना स्टार्ट कर सकते हैं। क्योंकि फिर से वही बात मैं बोलूंगा बार बार कि कोई भी मां के पेट से सीख कर नहीं आता है, हर एक इंसान ने यहीं से स्टार्ट किया तो आप भी कर सकते हैं। तो थोड़ा सा अपने ऊपर विश्वास रखिए और चीजों को स्टार्ट कीजिए। इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, एक एक कर कर नजर डालते हैं, देखते हैं क्या क्या बातें यहाँ पर की जा रही है। जो सबसे पहले यहाँ पर आर्टिकल है आप लोगों के सामने ये वाला, ये अभी RBI के द्वारा कुछ एक तरीके से हेल्प करने की बात की गई इकोनॉमी की, उसके बारे में जिक्र किया जा रहा है। तो अच्छे से आर्टिकल को डिटेल में डिस्कस करेंगे यहाँ पर। ये आर्टिकल काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल इसको बोल सकते हैं, Anti Defection Law के बारे में है और मध्य प्रदेश और कर्नाटका की जो पॉलिटिक्स है उसको कंपेयर किया गया। तो बहुत ही प्यारा आर्टिकल है, बहुत अंदर की चीजें कई सारी माइन्यूट आप लोगों को जानने को मिलेगी, जो कि प्रीलिम्स में भी, मेंस में भी और इंटरव्यू में भी आप लोग ये क्वेश्चन यहां पर बन सकते हैं, ठीक है। तो डिटेल में जानेंगे इस आर्टिकल को। यहां पर बात की जा रही है इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के बारे में, यानी कि जो फोरकास्ट करता है हमारी कंट्री में कैसी बारिश रहने वाली है, वो सब चीजें उसके बारे में यहां पर जिक्र किया जा रहा है। बाकी ये कोविड नाइन्टीन के बारे में ही है, वही सारी चीजें कि कौन कौन क्या क्या कर रहे हैं, किस तरीके से चीजें चल रही हैं, तो काफी कुछ हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यहां पर जो बात की जा रही है, आप लोगों को पता है कि फसल कटाई का सीजन स्टार्ट हो चुका है, गेहूं वगैरह कट रहे हैं, पर लेकिन बीच बीच में बारिश वगैरह भी हो रही है, मौसम भी खराब है, और इससे भी बड़ी जो एक तरीके से आप लोग बोलते हैं कंगाली में आटा गीला, वो यहां पर ये सारी सिचुएशन होने के बावजूद किसानों के पास में या फिर जहां पर बड़े बड़े जमींदार होते थे उनके पास में आज के डेट में लेबर नहीं है काम करने के लिए। तो ये अब देखने वाली बात यह है कि फसल का प्रोडक्शन तो बोला जा रहा है कि काफी अच्छा होने वाला है, पर लेकिन क्या वो फसल मार्केट तक पहुंच पाएगी, वो अब देखने वाली बात होगी। ये यहां पर काफी बड़ा मुद्दा है, क्योंकि आज के डेट में आप लोगों को पता है माइग्रेंट वर्कर मैक्सिमम अपने अपने घर पर जा चुके हैं, तो कैसे सिचुएशन को नॉर्मलाइज किया जाएगा, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ में कल संडे को आप लोगों का जो डिस्कशन आता है वो काफी इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम लोग वहां पर डिस्कस करते हैं जो या तो वीक में मुझे टाइम नहीं मिला या फिर वो जो कि काफी लंबे थे थोड़ा सा डिस्कस करने में, उनको वहां पर हम लोग इंक्लूड कर लेते हैं, ठीक है। तो एडिटोरियल जो संडे में आता है, अगर आप लोग संडे में टाइम नहीं निकाल पाते हैं तो किसी और दिन देख लिया कीजिए, पर लेकिन उस लेक्चर को मत छोड़ा कीजिए, क्योंकि पता चला कि क्वेश्चन पूछा जा रहा है, क्योंकि कई बार जैसे लास्ट टाइम काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल हम लोगों ने डिस्कस किए थे, तो इस तरीके से थोड़ा सा आप लोग टाइम निकालकर कंटिन्यू रखा कीजिए, ठीक है। कई सारे बच्चे गायब हो जाते हैं संडे वाले दिन इस तरीके से, इसलिए मैं आप लोगों को थोड़ा सा पहले सचेत कर रहा हूँ, ठीक है। आइए अब यहाँ पर आर्टिकल के बारे में जानते हैं। सबसे पहला जो आर्टिकल है यहाँ पर ये बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश के बारे में। तो पहले आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए, मध्य प्रदेश लोकेटेड कहां पर है। ये है मध्य प्रदेश हमारी कंट्री का, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और यहां पर हो गया छत्तीसगढ़, ठीक है। तो ये पांच राज्य यहां पर टच करते हैं मध्य प्रदेश को। <clears throat> तो मध्य प्रदेश को ये पांच, सॉरी <clears throat> मध्य प्रदेश को ये पांच राज्य टच करते हैं। तो मध्य प्रदेश में अभी रिसेंटली एक तरीके से पॉलिटिकल टर्मोइल आप लोग बोल सकते हैं, यानी कि चीफ मिनिस्टर तो हैं यहाँ पर, पर कोई भी आज के में यहाँ पर मंत्री नहीं है, इवन हेल्थ मिनिस्टर तक यहाँ पर नहीं है। तो इसको कंपेयर किया जा रहा है यहाँ पर कर्नाटका के साथ में। कर्नाटका के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे। यहाँ पर महाराष्ट्र, इधर महाराष्ट्र हो गया, यहाँ पर तेलंगाना हो गया, ये आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, केरला और गोवा। तो ये यहाँ पर कर्नाटका को टच करते हैं। तो आप लोग समझ लीजिए कि बोलने की कोशिश क्या की जा रही है। हमारी कंट्री में एक लॉ है जिसको बोलते हैं anti defection law. Anti defection law हमारी कंट्री में लाया गया था राजीव गांधी जी के द्वारा, पर लेकिन आज तक अगर आप लोग प्रॉपर वे में बात करेंगे इसके बारे में, इसका काफी लार्ज स्केल पर मिसयूज हो रहा है। तो टेंथ यहाँ पर शेड्यूल आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर, जो कि अमेंडमेंट करके यहाँ पर डाला गया था। इसके बारे में थोड़ा सा आप लोग जान लीजिए पहले एक बार, फिर आप लोग ढंग से समझ पाएंगे। ये बावनवा अमेंडमेंट किया गया था 1985 में और दसवां शेड्यूल ऐड किया गया था जिसको बोलते हैं Anti Defection Law. एक तरीके से एक शब्द यूज किया जा रहा है आर्टिकल के अंदर भी, हॉर्स ट्रेडिंग, यानी कि एक तरीके से खरीदना और बेचना, घोड़ों को खरीदना और बेचना। तो एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या फिर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, इनको आप लोग बोल सकते हैं जो विधायक और सांसद होते हैं ये घोड़े, ठीक है। तो ये घोड़े खरीदे और बेचे जाते हैं पॉलिटिकल पार्टी के द्वारा अपना अपना काम साधने के लिए। पर लेकिन ये जो लॉ है, ये जो नियम है यहाँ पर, ये इस हॉर्स ट्रेडिंग को रोकता है। आप लोगों ने एक शब्द और सुना होगा, आया राम गया राम, यानी कि आज एक पॉलिटिकल पार्टी में, कल दूसरी पॉलिटिकल पार्टी में। जब इलेक्शन होते हैं तो हम लोग वोट डालने जाते हैं, अब वोट डालने जाते हैं बड़ी शिद्दत से कि हाँ यार इस इंसान को वोट डाली जाएगी और ये पॉलिटिकल पार्टी भी ठीक है और हम लोग उसको वोट डालते हैं। पर लेकिन जैसे ही जो इलेक्शन यहाँ पर कंप्लीट होते हैं, रिजल्ट आता है, तो वही बंदे जिनको हम लोगों ने बड़ी शिद्दत से वोट दिए वो किसी और पॉलिटिकल पार्टी में जाकर मिल जाते हैं और इसी के साथ में कई सारे लोग जो हैं वो रेजिग्नेशन कर देते हैं। तो वो सारी जो चीजें हैं पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को हिला देती हैं, यानी कि वोट किस पार्टी को दी थी, जीत कर कौन आ रही है, पावर में कौन है, तो इसकी वजह से लोगों का जो ट्रस्ट है वो भी कहीं ना कहीं कम होता है। तो कंट्री की पॉलिटिक्स को एक अच्छी पॉलिटिक्स बनाए रखने के लिए और लोगों का ट्रस्ट मेंटेन रखने के लिए ये Anti Defection Law लाया गया था, जो कि आर्टिकल 102 का जो सेक्शन 2 है, यहां पर यह बात बोलता है कि अगर कोई एमपी यानी कि जो सांसद है अगर वो उल्टी सीधी हरकतें करता है तो उसको डिस्क्वालीफाई किया जाएगा। और आर्टिकल एक सौ इक्यानवे का 2 है यहां पर, यह बोलता है एमएलए यानी कि जो आप लोग के विधायक जी होते हैं अगर वो उल्टी सीधी हरकतें करते हैं तो उनको यहां पर एक तरीके से साइड में किया जाएगा।
अब कैसे साइड में किया जाएगा उसके बारे में जान लेते हैं। तो बावनवा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट जो यहां पर किया गया, इसने दसवां शेड्यूल ऐड किया। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। 1985 में कौन थे यहां पर हमारी कंट्री के प्राइम मिनिस्टर? तो राजीव गांधी जी थे। तो ये तो आप लोगों को याद रखना ही है। अब टोटल मिलाकर चार कंडीशन है यहां पर जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए। पहली कंडीशन ये, अगर कोई इंडिपेंडेंट किसी पार्टी को ज्वाइन करता है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। अगर कोई नॉमिनेटेड पार्टी, अगर कोई नॉमिनेटेड पर्सन रहता है वो यहां पर ज्वाइन कर लेता है छह महीने के बाद किसी पार्टी को, ठीक है, तो तो भी यहां पर उसको डिस्क्वालीफाई किया जाता है। इसी के साथ में अगर कोई यहां पर अपने आप ही मेंबरशिप जो है वो वॉलेंट्री पार्टी की मेंबरशिप दे देता है तो उसको भी यहां पर डिस्क्वालीफाई किया जाता है। इसी के साथ में अगर कोई वोटिंग मान लीजिए करनी है पॉलिटिकल पार्टी को किसी पर्टिकुलर बिल के ऊपर और ये पर्सन ने वोटिंग में पार्टिसिपेट ही नहीं किया, ठीक है, पॉलिटिकल पार्टी की डायरेक्शन के हिसाब से, तो यहां पर इसको भी यहां पर एक तरीके से डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा। पर लेकिन दो छूट है यहां पर, अगर किस तरीके से ये दो हरकतें होती हैं तो डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। पहली हरकत तो है यहां पर ये स्पीकर और चेयरमैन के बारे में। स्पीकर बोलते हैं नॉर्मली आप लोग लेजिस्लेटिव असेंबली में या फिर लोकसभा में, और चेयरमैन बोलते हैं राज्यसभा में या फिर लेजिस्लेटिव काउंसिल में। तो दोनों जगह राज्य और सेंटर दोनों की बातें बताकर आप लोगों को मैं चल रहा हूं। तो इसका मतलब यह कि Anti Defection Law है दोनों जगह इंप्लीमेंट होता है, राज्य के अंदर भी और सेंटर के अंदर भी। तो ये भी क्वेश्चन पूछा गया था, कई बार कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है, तो इसमें भी कंफ्यूज नहीं होना है, इसलिए दोनों को पैरेलल में लेकर चल रहा हूं। तो ये अगर यहां पर ये अगर यहां पर एक तरीके से पॉलिटिकल पार्टी को रिजाइन करते हैं तो ये यहां पर इसके ऊपर Anti Defection Law इंप्लीमेंट नहीं होगा, क्योंकि पॉलिटिकल जो यहां पर पार्टी से एक तरीके से साइड में हो जाता है, माना जाता है स्पीकर जो है वो एक तरीके से लीडर होता है और एक तरीके से हाउस को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी के फेवर में काम करेगा तो वो एक गलत बात है। तो इसलिए यहां पर अगर ये रिजाइन दे देता है एक तरीके से, यहां तो होता भी ऐसा ही है। अगर आप लोग यूके की साइड में जाएंगे तो पॉलिटिकल पार्टी से यहां पर रिजिग्नेशन एक तरीके से दे देते हैं ये लोग, ताकि अपने आप को इंडिपेंडेंट दिखा सकें, ठीक है। तो ये ऐसा होता भी है, तो इसलिए इसको यहां पर एक तरीके से अपवाद में रखा गया, एक्सेप्शन में रखा गया है। अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी के टू बाई थर्ड मेंबर जो हैं वो टूट कर चले जाते हैं तो ये समझिए पॉलिटिकल पार्टी टूटी गई पूरी, फिर तो कोई मतलब ही नहीं है। तो ये समझिए अगर मान लीजिए किसी पॉलिटिकल पार्टी में टोटल मिलाकर पंद्रह मेंबर हैं, ठीक है, पंद्रह मेंबर में से टू बाई थर्ड मेंबर जो है वो टूट गए, तो इसका मतलब क्या हो गया यहाँ पर, ये हो गया यहाँ पर पांच, ये हो गया यहाँ पर तीन पंजे पंद्रह, तो यहाँ पर इस तरीके से पांच दूनी दस, तो इस तरीके से आप लोग काउंट कर ले कीजिए, ठीक है। हालांकि आप लोग जो अच्छे खासे तरीके से तैयारी कर रहे हैं वो सारी इस कैलकुलेशन आराम से कर लेते हैं, पर लेकिन कुछ ऐसे हैं जो आर्ट बैकग्राउंड के होते हैं, ठीक है, तो उनके लिए मैं करके दिखा देता हूं ताकि ये ना लगे कि कहां से आगे एकदम। तो अगर मान लीजिए टू बाई थर्ड अगर यहां पर जा रहा है तो टू बाई थर्ड मतलब कितना हो गया, पंद्रह में से दस मेंबर अगर यहां पर जा रहे हैं तो पंद्रह में से दस मेंबर अगर यहां पर टूट कर चले गए तो ये समझिए पॉलिटिकल पार्टी में पंद्रह मेंबर है तो दस छोड़कर चले गए तो पांच मेंबर रह गए, तो इसके ऊपर Anti Defection Law क्या लगाएंगे। पॉलिटिकल पार्टी में इतनी हिम्मत ही नहीं है, इतनी औकात ही नहीं है कि सारे मेंबर को थाम सके। तो पॉलिटिकल पार्टी का एक तरीके से यहां पर रहना ना रहना एक तरीके से बराबर है, तो यहां पर यह इंप्लीमेंट नहीं होता है, ठीक है। तो इसके बारे में ये बात आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर यहां पर बात करते हैं तो प्रिजाइडिंग जो ऑफिसर, यानी कि जैसे स्पीकर की हम लोग बात करते हैं तो प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो रहता है वो डिसाइड करता है कि डिस्क्वालिफिकेशन होना है या नहीं होना है। अगर रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिया तो सही है और एक्सेप्ट नहीं किया तो अलग बात है। और यहां पर जब तक ये रेजिग्नेशन एक्सेप्ट नहीं करता है तब तक यहां पर कोई इसका रिव्यू भी नहीं किया जाएगा, यानी कि कोई कोर्ट में भी नहीं जा सकता है अगर इसके द्वारा एक्सेप्ट नहीं किया। हालांकि इसके ऊपर भी कई सारी बातें की जा रही हैं, उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे अभी जब आर्टिकल में अंदर घुसेंगे तो। अब जो आर्टिकल मैं डिस्कस करने जा रहा हूं उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, दो राज्यों को कंपेयर करके चलेंगे। अभी रिसेंटली क्या हुआ, तेईस मार्च जब कोविड नाइनटीन की चपेट में है पूरी कंट्री, शिवराज सिंह चौहान साहब जो थे भारतीय जनता पार्टी के, उनके द्वारा चीफ मिनिस्टर की ओथ ली गई यहां पर, ठीक है। तो एक सेरेमनी हुई यहां पर जिसमें चीफ मिनिस्टर की ओथ ली गई, बहुत छोटी सी सेरेमनी थी, ज्यादा लोगों को बुलाया नहीं गया, बस ये चीफ मिनिस्टर बन गए। तो यहां पर एक तरीके से जैसे ये चीफ मिनिस्टर बने, पर लेकिन कोई भी मिनिस्टर यहां पर नहीं बना, यानी कि आज के डेट में हेल्थ मिनिस्टर भी नहीं है कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन के चलते हुए मध्य प्रदेश के अंदर में। तो नेक्स्ट जो यहां पर इनके द्वारा चीफ मिनिस्टर दिया गया, तो फिर यहां पर ट्रस्ट वोट भी इनके द्वारा जीत लिया गया असेंबली के अंदर में, ठीक है, क्योंकि जो बाकी के कांग्रेस वाले लेजिस्लेटर थे उनके द्वारा बाइकआउट किया गया यहां पर, ठीक है। इसी के साथ में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा जब उन्नीस मार्च, यहां पर तेईस मार्च को, अब थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाते हैं, उन्नीस मार्च को, उन्नीस मार्च को यहां पर स्पीकर को बोला गया, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा डायरेक्शन किया गया कि फ्लोर टेस्ट कंडक्ट करो। फ्लोर टेस्ट का मतलब क्या होता है कि असेंबली में जाओ और जाकर वहां पर जो लोग हैं, मान लीजिए आज के डेट में मान लीजिए किसी पर्टिकुलर, किसी पर्टिकुलर असेंबली में यहां पर मान लीजिए इक्यावन लोग हैं, ठीक है। अब यहां पर वोट डाली जाएगी, तो यहां पर कौन मेजोरिटी में, तो एक के पास में मान लीजिए छब्बीस हो गई, एक के पास में पच्चीस हो गई, तो छब्बीस वाला जीत गया। तो इस तरीके से फ्लोर टेस्ट होता है चेक करने के लिए कि कौन ज्यादा मेजोरिटी में है, ठीक है। तो ये कंडक्ट कराने की बात की गई जैसी, तो कांग्रेस के कमलनाथ साहब जो थे उनके द्वारा रेजिग्नेशन दे दिया गया। जैसे यहां पर फ्लोर टेस्ट, टेस्ट कराने की बात आई एक घंटे पहले। रीजन क्या था? रीजन यह था कि इनकी पॉलिटिकल पार्टी जो कि चुनकर आई थी और जीतकर भी आई थी और जिनके द्वारा गवर्नमेंट भी बनाई गई थी, लोगों ने वोट भी दिया था, उसके बाईस कांग्रेस के जो एमएलए थे उन्होंने बीजेपी को ज्वाइन कर लिया छोड़कर अपनी पार्टी को। तो यहां पर एक तरीके से जो असेंबली थी वो रिड्यूस हो गई और बीजेपी को यहां पर एक तरीके से गवर्नमेंट बनाने के लिए एक तरीके से यहां पर पावर मिल गई। समझिए इसको कैसे, थोड़ा सा आप लोग अच्छे से समझेंगे तभी आप लोग आगे चीजों को समझ पाएंगे। पहले ये समझिए कि ऐसा कैसे हुआ। उदाहरण देकर समझाऊंगा, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा, आगे आप लोग कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। मान लीजिए किसी पर्टिकुलर असेंबली की बात की जा रही है, कोई पर्टिकुलर राज्य है, ठीक है, जैसे मध्य प्रदेश ही आप लोग ले लीजिए, पर लेकिन जो नंबर लूंगा वो मैं दूसरे लूंगा क्योंकि वहां पर थोड़ा कॉम्प्लिकेशन होता है, कई सारी पॉलिटिकल पार्टी होती है, तो मैं आप लोगों को सिंपल भाषा में समझाने की बात करूंगा। मान लीजिए मध्य प्रदेश की असेंबली के अंदर चार सौ एक सीट है, ठीक है, और यहां पर ओनली दो पॉलिटिकल पार्टी है, ताकि आप लोग आसानी से समझ पाएंगे। ए पॉलिटिकल पार्टी है ए और दूसरी पॉलिटिकल पार्टी है बी। अब यहां पर कोई ए पॉलिटिकल पार्टी है, मान लीजिए आप लोग इसको कांग्रेस ही मान लीजिए, और बी पॉलिटिकल पार्टी है जो बीजेपी मान लीजिए, तो सिचुएशन को आप लोग और अच्छे से प्रैक्टिकली समझ पाएंगे। तो यहां पर मान लीजिए ये कांग्रेस हो गया और ये बीजेपी हो गया, ठीक है, ऐसा कर लीजिए आप लोग, ये कांग्रेस हो गया और ये बीजेपी हो गया। अब यहां पर आज की डेट में मान लीजिए दो कंडीशन में समझाऊंगा। पहली कंडीशन तो ये है जिसमें यहां पर अगर आज के डेट में गवर्नमेंट बनानी है, तो अगर कांग्रेस को गवर्नमेंट बनानी है तो कांग्रेस के पास में दो सौ एक सीट होनी चाहिए, और इसके पास में अगर दो सौ सीट भी है तो यहां पर क्या हो गया, ये कांग्रेस ने गवर्नमेंट बना ली, ठीक है। तो यहां पर क्या कंडीशन हो गई कि कांग्रेस की गवर्नमेंट है। पर लेकिन ये समझिए कि यहां पर बीजेपी के पास में 195 सीट, ठीक है। और यहां पर 195 यानी कि 200 से 5 कम हो गई। अब 200 से 5 कम हो गई तो इनके पास में मान लीजिए आज के डेट में है 206 सीट। अब आज के डेट में यह है पावर में, यह है अब फिलहाल की कंडीशन, ठीक है। इस कंडीशन के बारे में बात करेंगे, ये कंडीशन याद रखो आप। आज के डेट में कांग्रेस के पास में 206 सीट ये पावर में है और बीजेपी के पास में एक सौ पचानवे सीट ये पावर में नहीं है। अब यहां पर कोई भी शाम दाम दंड भेद लगाया गया और शाम दाम दंड भेद लगाने के बाद में यहां के 16 जो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हैं, इनके जो विधायक हैं, उनको रेजिग्नेशन दिलाने की कोशिश की गई, यानी कि उनको बोला गया कि आप लोग पॉलिटिकल पार्टी छोड़ दो। अब ये 16 जो मेंबर पॉलिटिकल पार्टी छोड़ेंगे तो यहां पर कितनी सीट रह जाएगी इसकी, इसकी रह जाएंगी 190 सीट, ठीक है। यहां पर 190 सीट रह गई और यहां पर अभी कितनी है, यहां पर अभी एक सौ पचानवे सीट है। पर लेकिन जैसे ही 16 मेंबर गए यहां से, तो 16 मेंबर अगर आप लोग इसमें से घटाएंगे, इसमें से 16 मेंबर घटेंगे यहां पर ये, तो टोटल मिलाकर तीन सौ पिचासी के करीब यहां पर जो टोटल स्ट्रेंथ रह गई। क्यों? क्योंकि इनके द्वारा रेजिग्नेशन दे दिया गया और वो एक्सेप्ट कर लिया गया। तो यहां पर जो स्ट्रेंथ है असेंबली की स्ट्रेंथ इतनी रह गई। अब यहां पर ये वाली स्ट्रेंथ जब बच जाती है तो अब इस वाली स्ट्रेंथ का वन बाई टू आप लोगों को करना है। तो वन बाई टू अगर इस वाली स्ट्रेंथ का आप लोग करेंगे तो आप लोग देखेंगे कि अब इंसान को, पॉलिटिकल पार्टी को एक तरीके से पावर में आने के लिए तो 192 प्लस 1 वोट चाहिए, यानी कि 193 वोट चाहिए अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी को पावर में आना है। यानी कि ये वाली असेंबली है, क्योंकि यहां पर इतनी ही स्ट्रेंथ है अब असेंबली की, बाकी का रेजिग्नेशन हो चुका है। अब ये वाली पॉलिटिकल पार्टी के पास में कितनी है, 190, यानी कि 3 वोट की कमी है यहां पर गवर्नमेंट बनाने के लिए। पर लेकिन ये तो ऑलरेडी मेजोरिटी में आ गए, इनके पास में तो 195 है ऑलरेडी, इनका तो कोई किधर किधर भी गया ही नहीं है। तो एक तरीके से अब ये पॉलिटिकल पार्टी यहां पर जब फ्लोर टेस्ट होगा, ये फ्लोर टेस्ट जीत जाएगी और ये पॉलिटिकल पार्टी फ्लोर टेस्ट जीतने के बाद में अब यहां पर गवर्नमेंट बनाएगी। तो ये सिचुएशन यहां पर फॉलो की गई। सेम सिचुएशन तो कर्नाटका में फॉलो की गई, जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, जो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधायक के लिए, अब सेम सिचुएशन यहां पर मध्य प्रदेश में फॉलो की गई। तो इसी के बारे में यहां पर बात की जा रही है, ठीक है। तो ये कंडीशन आप लोगों के समझ में आ गई, येस या फिर नो। अगर नो तो फिर बता दीजिएगा, फिर किस दिन अगर आर्टिकल आएगा फिर से समझा दूंगा, या फिर वीडियो को रिवाइंड कर कर आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। अब यहां पर इसको समझते हैं आर्टिकल को, आर्टिकल में क्या क्या बातें की जा रही हैं, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। अब यहां पर जब 22 एमएल, जो 22 एमएलए थे इनके द्वारा रेजिग्नेशन दे दिया गया, तो बीजेपी पॉलिटिकल पार्टी के पास में मेजोरिटी हो गई, क्योंकि इनके तो कम हो गए, अब उसने गवर्नमेंट बना ली। तो ये काम यहां पर किया गया। तो ये काम क्या हो गया, एक तरीके से, एक तरीके से लोगों ने वोट तो किसी और को दी थी और जीत कर कोई और आ रहा है, तो ये आप लोग इस तरीके से समझ सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि कंट्री तो पूरी यहां पर जूझ रही है कोरोना वायरस के चलते, और जहां पर जो बीजेपी ने गवर्नमेंट बनाई वो यहां पर एक तरीके से वो अपना पावर को गेन करने के पीछे लगी हुई है, जबकि असेंबली में इलेक्शन लॉस्ट कर चुकी थी, यानी कि हारने के बाद भी पावर में आना, तो ये बात है एक थोड़ी सी जो कि कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी के ऊपर सोचने के लिए मजबूर करती है। लॉकडाउन के चलते चलते जो चौहान साहब ने ओथ ली, पर लेकिन कोई भी मिनिस्टर यहाँ पर नहीं है, इवन हेल्थ मिनिस्टर भी नहीं है। तो अगर जनता के बारे में सोचा जाता कम से कम हेल्थ मिनिस्टर तो लेकर आते, तो ये यहाँ पर ये सारी बातें बोली जा रही हैं। यानी कि एक तरीके से अपने बारे में सोचती है आज के डेट में पॉलिटिकल पार्टी। और ये ऐसा नहीं है कि ये बीजेपी कर रही है, कल को कांग्रेस को ये मौका मिलता तो कांग्रेस भी ऐसा ही करती। तो यहाँ पर ये हरकतें बार बार इस तरीके की जाती है। पर एक नया पैटर्न यहाँ पर अभी फिलहाल देखने को मिल रहा है। जो मध्य प्रदेश में गवर्नमेंट को ये गिराने के लिए जो पैटर्न स्टार्ट किया गया यहाँ पर, Anti Defection Law को बाईपास किया गया यहाँ पर, वो सेम फंडा यहाँ पर यूज किया गया कर्नाटका के अंदर में। कर्नाटका के अंदर भी सेम फंडा यूज किया गया, जो कि मैंने अभी आप लोगों को समझाया। यहाँ पर सामने वाले के छोड़ गए, छोड़कर चले गए, असेंबली की स्ट्रेंथ कम हो गई, तो इन्होंने आकर अपनी गवर्नमेंट बना ली। तो ये फंडा काफी खतरनाक एक नया तरीके का पैटर्न यहां पर निकल कर आ रहा है। और जो नए तरीके का पैटर्न निकल कर आ रहा है, मान लीजिए जिनके द्वारा यहां पर छोड़कर गया गया, जिनके द्वारा रेजिग्नेशन दे दिया गया है और उनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिया गया है, तो सामने वाले ने आकर गवर्नमेंट बना ली। फिर क्या हो रहा है, जो बाहर गए निकलकर, अब वो क्या कर रहे हैं, अब वो बीजेपी के टिकट पर जाकर बाई इलेक्शन जब होता है, बाई इलेक्शन यानी कि बीच में जो इलेक्शन होते हैं सीट खाली होने की वजह से, उसमें मैक्सिमम लोग जो हैं वो री इलेक्ट होकर भी आ जा रहे हैं। यानी कि एक तरीके से कुछ टाइम बाद फिर से वो वहां पर असेंबली के अंदर पहुंच गए, पर लेकिन अब की बार दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की साइड से पहुंच गए। क्योंकि जनता जो है, जनता आप लोगों को पता है इन सब चीजों को ज्यादा सीरियस लेती नहीं है, बस उनको अपना लोकल का एरिया जो भी उनको जिसको वोट पहले दी थी फिर से उसी को वोट पकड़ा देते हैं, ठीक है। क्योंकि जनता जो है मैक्सिमम इलिटरेट है हमारी कंट्री में, वो ज्यादातर चीजें समझती नहीं है, जो पढ़े लिखे हैं वो वोट डालने नहीं जाते हैं, तो इसलिए ये सारी चीजों का फायदा यहाँ पर उठाया जाता है। तो रिपीट सेम चीजें जो हुई यहाँ पर मध्य प्रदेश में आप लोग देखते हैं और कर्नाटका में पैटर्न को एक तरीके से कंपेयर करने की कोशिश की जा रही है कि जिनके द्वारा रेजिग्नेशन दिया गया है, क्योंकि मध्य प्रदेश के स्पीकर के द्वारा रेजिग्नेशन एक्सेप्ट कर लिया गया है, अब बाई इलेक्शन होंगे, वो जीत के अब बीजेपी के टिकट पर फिर से यहां पर मध्य प्रदेश के अंदर यहां पर असेंबली के अंदर बैठे होंगे। तो ये कंडीशन यहां पर देखने को मिलती है। अगर रेजिग्नेशन यहां पर एक्सेप्ट ना किया जाता तो फिर एक बार को एक अलग फंडा हो जाता, पर लेकिन एक्सेप्ट कर लिया गया तो अब उनको बाई इलेक्शन लड़ने का मौका मिल गया। तो Anti Defection Law के चलते चलते भी यहां पर एक तरीके से एक्सप्लोइट किया जा रहा है Anti Defection Law को, और हॉर्स ट्रेडिंग हो रही है, यानी कि खरीद फरोख्त यहां पर चल रही है जो मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि जो विधायक होते हैं। तो इसलिए एक कहीं ना कहीं सोचने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है कि क्या हमारा Anti Defection Law जो है वो काम कर रहा है जिस चीज के लिए बनाया गया था। एक तरीके से ये फंडामेंटल कंसर्न यहां पर निकल कर आ रहा है कि जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी होती है या फिर आप लोग स्टेट के अंदर जो बात करें यहां पर जो डेमोक्रेसी होती है, क्या वो सही से यहां पर चल रही है, जनता किसी को वोट दे रही है, चुनकर कोई और आ रहा है, काम कोई और कर रहा है, तो कितना हद तक यहां पर सही है। अब दो चीजें और हैं यहां पर जिनके बारे में आप लोग याद रखना Anti Defection Law के बारे में। पहली बात तो यह है कि आज की डेट में यह बोला जाता है Anti Defection Law का क्रिटिसिज्म करते हुए कि यह गलत है। रीजन क्या है कि ये एक particular member of legislative assembly या फिर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि सांसद और विधायक को एक पर्टिकुलर पार्टी का गुलाम बना देता है, यानी कि उनके हिसाब से काम करना पड़ता है, पॉलिटिकल व्हिप जो होती है उसके हिसाब से उनको उसमें पार्टिसिपेट करना पड़ता है, जो कि एक बिल्कुल गलत तरीका है यहाँ पर। क्यों, रीजन क्या है, मान लीजिए अगर कल को उनको कोई बिल पसंद नहीं आ रहा है फिर भी उनको पॉलिटिकल पार्टी के हिसाब से ही काम करना है, लग रहा है पॉलिटिकल पार्टी गलत कर रही है, फिर भी पॉलिटिकल पार्टी के हिसाब से ही करना है। तो एक तरीके से यहाँ पर ये कहीं ना कहीं जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है यहाँ पर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या फिर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, विधायक और सांसद की फ्रीडम ऑफ स्पीच छीन लेता है। तो इसका क्रिटिसिज्म हुआ 10th Schedule का। इसी के साथ में दूसरा ये बोला गया कि प्राइमरी ऑब्जेक्टिव के लिए जिसको ये बनाया गया था हॉर्स ट्रेडिंग रोकने के लिए, वो तो अभी हो रही है, तो उस पर्पज को लिए भी सिद्ध नहीं कर रहा है। तो इसी के चलते इसको यहाँ पर एक तरीके से सुप्रीम कोर्ट के अंदर यहां पर पहुंचा केस कि यहां पर ये फंडामेंटल एक तो बेसिक जो रूल है खासकर फ्रीडम ऑफ स्पीच और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी उसका हनन कर रहा है, तो ये सही तरीका नहीं है, इसको हटा दिया जाए। तो सुप्रीम कोर्ट यहां पर ये है यहां पर कही तो होलाहन वर्सेज ये है यहां पर जिचिल्यू, ठीक है। तो यहां पर ये याद रखिएगा, इसका ये केस का नाम है होलाहन करके, तो आप लोग जरूर याद रखिएगा। ये थोड़ा सा अलग नाम हो गया Z A C H I double L H U, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर 1992 का केस है जिसमें जो यहां पर वर्डिक्ट आया उसमें अपहेल्ड किया गया एक तरीके से, यानी कि जो ये डिसीजन है ये सही है यहां पर, ठीक है। पर लेकिन एक और बात आ गई यहां पर कि जुडिशियल रिव्यू होगा स्पीकर के डिसीजन का। अब इसको समझिए आप लोग थोड़ा सा, मान लीजिए कोई पर्टिकुलर स्पीकर ने डिसीजन ले लिया कि हाँ इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया गया है, तो फिर मान लीजिए वो मेंबर सहमत नहीं है और वो कोर्ट में पहुंच गए, तो जुडिशियल रिव्यू होगा, जुडिशरी देखेगी स्पीकर ने सही डिसीजन लिया है या फिर नहीं लिया है। पर लेकिन अगर जुडिश अगर स्पीकर ने डिसीजन लिया ही नहीं, उसने पेंडिंग में डाल दिया, तो उसका कोई जुडिशियल रिव्यू नहीं होगा। तो उसके ऊपर भी कई सारी बात चल रही थी अभी रिसेंटली कि देखिए स्पीकर को थोड़ा सा ये देखना चाहिए कि किस तरीके सिचुएशन को लेकर चलना है, अगर कोई ऐसी कंडीशन बनती है तो उसका सॉल्यूशन जल्दी से जल्दी निकाला जाए। तो इसके बारे में भी कई बार बात ऑलरेडी हो चुकी है, ठीक है। तो इसके बारे में यहां पर बात की जा रही है। तो ये केस आप लोग याद रख सकते हैं, इंपॉर्टेंट केस है, एग्जाम में क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है, ठीक है। अब दो चीजें हो गई, एक तो हो गया यहां पर कि उनको गुलाम बना लिया जाता है, दूसरा यहां पर कि जिसके लिए बनाया गया था ये लॉ वो फिर भी फॉलो नहीं किया जा रहा है। अब इसको आप लोग थोड़ा सा समझिए क्या बात की जा रही है। जो पहली बात है जिसमें बोला जा रहा है कि गुलाम बना लिया जा रहा है, तो दिनेश गोस्वामी एक कमेटी बनाई गई थी हमारी कंट्री में, उसके द्वारा यह बोला गया कि जो फर्स्ट वाला इशू है जिसमें गुलाम बना दिया जा रहा है उसको बाइंडिंग कर दो ओनली अगर कॉन्फिडेंस वोट होती है। यानी कि मान लीजिए अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी का अस्तित्व खतरे में पड़ रहा है और यहां पर एक तरीके से कॉन्फिडेंस वोट की बात आ रही है, तो वहां पर तो वो पार्टी के गुलाम रहेंगे, पर लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर बिल पर वो सहमत नहीं है, उनको अच्छा नहीं लग रहा है, उनके हिसाब से वो बिल सही नहीं है, तो वहां पर वो गुलाम नहीं रहे। यानी कि एक तरीके से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या फिर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली खुद भी इंडिपेंडेंट होने चाहिए, क्योंकि अगर उनको लग रहा है बिल सही नहीं है तो वो अपनी पॉलिटिकल पार्टी के अपोज में जा सकते हैं। यह बात बोली गई थी गोस्वामी कमेटी के द्वारा, पर इंप्लीमेंट नहीं की गई। तो इसको इंप्लीमेंट कीजिए, पहली प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकल जाएगा। दूसरी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है, जैसे कर्नाटका में भी देखने को मिला, कुछ लोग ऐसे थे जिनको जिनको यहां पर बाई इलेक्शन करने से यहां पर एक तरीके से एक तरीके से जो डिफेक्ट होकर गए, तो ताकि वो बाई इलेक्शन ही यहां पर एक तरीके से बाई इलेक्शन का पार्ट न बन सके, ठीक है। एक तरीके से कर्नाटका स्पीकर मान लीजिए जो डिवीजन है यहाँ पर, वो एक तरीके से डिफेक्टेड जो मेंबर है उनको बाई इलेक्शन हो रहे हैं, तो ठीक है, ये सोचिए अगर उनको बाई इलेक्शन करने से ही उनको रोक दिया जाए, यानी कि पॉलिटिकल पार्टी से अगर वो छोड़कर जा रहे हैं, तो इसका मतलब ये समझिए वो यहाँ पर अब आने वाले टाइम में यहाँ पर पार्ट नहीं बन पाएंगे। तो अब आगे कभी इलेक्शन होंगे या फिर उनके ऊपर कुछ ना कुछ प्रतिबंध लगा दिया जाए, जैसे अगर कोई संलिप्त पाया जाता है किसी करप्शन के केस में और उसके ऊपर दो साल तक उसको एक तरीके से मतलब दो साल तक अगर कंटिन्यूअस चीजें जो देखने को मिलती है उसके बाद में छह साल तक उसको वहां पर एक तरीके से इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं करने दिया जाता है, ठीक है। तो ये बात यहां पर बोली गई। तो एक तरीके से आप लोग ये समझिए कि जैसे अभी लालू प्रसाद यादव जी का उदाहरण ले लीजिए, अगर ये समझ में नहीं आप लोगों को, वो आज की डेट में बाहर बैठे हुए अपनी पॉलिटिकल पार्टी से, तो ऐसा कुछ किया जाए तो ये सोल्यूशन है दूसरी प्रॉब्लम का। पर लेकिन ये तो देखिए हम लोग बात कर रहे हैं कि हाँ अमेंडमेंट करना चाहिए, चीजों को 10th Schedule में चेंज करना चाहिए, समझ में आता है कि हाँ ऐसा कुछ करना चाहिए ताकि जो गतिरोध है उसको रोका जा सके और सिचुएशन को नॉर्मलाइज किया जा सके। पर लेकिन क्या कोई पॉलिटिकल जो मेंबर है हमारी कंट्री के, क्या उनके अंदर कोई एक तरीके से वो नहीं कहते कि इंसानियत नहीं रह गई है, कोई एथिक्स नहीं है उनके अंदर, क्या वो कुछ नहीं करेंगे? क्या सारी चीजें ऐसी होंगी वो हमेशा से इस तरीके से जनता का जो ट्रस्ट है वो तोड़ते रहेंगे? क्या इस तरीके से जनता को बार बार वो पॉलिटिकल राजनीतिक कारण की वजह से बार बार ग्राउंड में लाकर खड़े करते रहेंगे? क्या उनकी कोई रेस्पॉन्सिबिलिटी नहीं बनती है? तो देखिए इंस्टीट्यूशन में तो चेंज कर देंगे, पर लेकिन इनको भी थोड़ा सा सुधरना पड़ेगा यहां पर, क्योंकि वही बात हो गई कि कोई भी संविधान अच्छा और बुरा नहीं होता है, कोई भी धर्म अच्छा बुरा नहीं होता है, उसमें रहने वाले लोग उसको कैसे फॉलो करते हैं वो उसको अच्छा और बुरा बनाते हैं। संविधान कितना भी बुरा क्यों ना हो, अगर इंप्लीमेंट करने वालों की मनसाएं अच्छी हैं तो वो अच्छा काम करेगा, और संविधान कितना भी बुरा क्यों ना हो, वो कितना भी बुरा क्यों, सॉरी, संविधान कितना भी अच्छा क्यों ना इंप्लीमेंट करने वाले बुरे हैं तो बुरा होगा, और संविधान कितना भी बुरा क्यों ना इंप्लीमेंट करने वाले अच्छे हैं तो फिर उसमें कोई गलत नहीं होगा। तो वही बात यहां पर बोली जा रही है। अब तो इसमें तो कितना भी चेंज कर लो, जब तक पॉलिटिकल पार्टी के जो लोग हैं वो नहीं सुधरेंगे तब तक सिचुएशन जो है वो नॉर्मलाइज नहीं होगी। तो ये आप लोग बताइए इसके बारे में क्या सोचते हैं, तो ये बात यहां पर बताई जा रही है, ठीक है। नेक्स्ट आर्टिकल की ओर चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल जो है यहाँ पर उसके बारे में समझते हैं। ये काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल आप लोग बोल सकते हैं। हमारी कंट्री के बारे में बात की जा रही है, जो गवर्नर के द्वारा अभी बेल आउट के बारे में बात की जा रही है। कई सारे बहुत अच्छा खासा पैसा 1 लाख करोड़ रुपए यहां पर पंप किया गया है। तो इसका मतलब क्या होगा, जैसे सिस्टम में पैसा जाएगा लोगों के हाथ में पैसा आएगा, अब लोगों के हाथ में पैसा आएगा तो लोग जो है उसको इफेक्टिवली यूटिलाइज कर पाएंगे। आप लोग पहले यहां पर यह समझिए, तब सिचुएशन को आप लोग अच्छे से अंडरस्टैंड कर पाएंगे। आज की डेट में जो RBI है वो एक तरीके से हेल्पिंग हैंड बनकर आया है इस पर्टिकुलर क्राइसिस के टाइम पर। कुछ दिनों पहले आप लोगों को याद होगा मार्च के महीने में ये यहां पर रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट ये दोनों घटाए गए थे RBI के द्वारा, ठीक है। रेपो रेट जो होता है बेसिकली वो रेट होता है जब यहां पर जो RBI से पैसा जो होता है वो बैंक में जाता है, पर लेकिन रिवर्स रेपो रेट वो रेट होता है जिससे जो बैंक से पैसा RBI में जाता है। तो अगर RBI है यहां पर, RBI से पैसा बैंक के पास में जा रहा है तो इसका मतलब बैंक से जनता के पास में जाएगा तो जनता के हाथ में पैसा आएगा। पर लेकिन रिवर्स रेपो रेट में क्या रहता है, बैंक से पैसा RBI के पास में जाता है, तो इसका मतलब क्या है, जनता के हाथ में कम पैसा आएगा, तो इसका मतलब मार्केट में लिक्विडिटी कम रहेगी, पैसा कम रहेगा। तो लिक्विडिटी जो वर्ड यूज किया जाता है ना बार बार, इसका मतलब है पैसा घटाना और बढ़ाना मार्केट के अंदर। तो अभी RBI के द्वारा 1 लाख करोड़ रुपए इन्फ्यूज करने की बात की जा रही है, क्योंकि आप लोगों को पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से जो इकोनॉमी है वो बर्बाद हो चुकी है। तो RBI के द्वारा ऑक्सीजन देने की कोशिश की जा रही है फाइनेंशियल सिस्टम को जो यहां पर डूब रहा था। तो शक्तिकांत दास जो हमारी कंट्री के गवर्नर है उनके द्वारा यहां पर ये एक तरीके का अच्छा स्टेप उठाया गया। तो जो मेनली लिक्विडिटी है यहां पर, ये बैंक हो गए, नॉन Banking फाइनेंशियल कंपनी हो गई, बोरोवर हो गए, उनको बहुत फायदा पहुंचाने वाली है।
और इस तरीके से जो RBI है वो कंटिन्यूअस सिचुएशन को देख रहा है और फीडबैक लेकर आगे काम कर रहा है। यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है आंख बंद कर कर काम नहीं कर रहा है, आंख खोलकर काम कर रहा है, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। मिस्टर दास के द्वारा यहाँ पर जो अभी RBI की जो सपोर्ट देने की बात की गई है तो वो मॉनिटर कर रहे हैं और सिचुएशन पर ध्यान भी रखे हुए हैं कि कैसे सिचुएशन जो है वो इवॉल्व हो रही है, तो उसके हिसाब से वो काम कर रहे हैं। तो RBI के द्वारा जो यहाँ पर लिक्विडिटी दी गई है उसको मेंटेन रखने की कोशिश की जा रही है ये लॉकडाउन के ड्यूरेशन में, तो ये काफी अच्छा है। और मार्च में इनके द्वारा ये स्थिति सॉरी मार्च में इनके द्वारा ये एक्टिविटी स्टार्ट की गई थी। तो कुछ क्वेश्चन आप लोग ये बन सकते हैं, दो चीजें याद रखिएगा। एक तो बोलते हैं मॉनेटरी पॉलिसी, ये किसके कंट्रोल में होती है? ये होती है सेंट्रल बैंक यानी कि रिजर्व बैंक के अंडर में। दूसरे बोलते हैं फिस्कल पॉलिसी, ये किसके कंट्रोल में होती है? होती है गवर्नमेंट के कंट्रोल में। मॉनेटरी पॉलिसी क्या होती है? जैसे रेपो रेट वगैरह हो गए, ये सारी चीजें ऊपर नीचे करना, क्रेडिट रेशियो चेंज करना, इंटरेस्ट रेट चेंज करना, ये होती है यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी जो कि सेंट्रल बैंक टैकल करता है किसी भी कंट्री का। फिस्कल पॉलिसी क्या होती है? फिस्कल पॉलिसी होती है जैसे टैक्स वगैरह, इनकम टैक्स वगैरह, जीएसटी वगैरह कहां खर्च कर, कितना कर रहे हैं, तो यहाँ पर गवर्नमेंट डिसाइड करती है। दोनों को मिलाकर गोल क्या रहते हैं? एक तो इकोनॉमिक ग्रोथ का रहता है, इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई को कंट्रोल करना, और सोशल स्टेबिलिटी। कोई चीजें कोई चीजें ऐसा भी ना हो कि बहुत ज्यादा नोटंकी हो रही है, कैसे कि जैसे सैनिटाइजर खत्म हो गई, बिल्कुल वो सारी चीजें चल रही हैं अलग अलग तरीके से, जो कालाबाजारी चीजों की होना स्टार्ट हो जाती है, तो एक स्टेबिलिटी भी यहाँ पर रहनी चाहिए। प्राइस यानी बहुत ज्यादा ऊपर नीचे हो रहे हैं, ठीक है, वो सारी चीजें भी नहीं होनी चाहिए, अवेलेबिलिटी अच्छी होनी चाहिए मार्केट में, ठीक है। तो ये सारा काम ये दोनों मिलकर यहां पर करते हैं। तो एक टूल यहां पर यह है और दूसरा टूल यहां पर यह है। दूसरा यहां पर एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोग और याद रखिएगा, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। जैसे मॉनेटरी पॉलिसी होती है तो इसको काउंट करने वाली होती है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, जो कि UPSC के द्वारा क्वेश्चन पूछा जा चुका है। टोटल मिलाकर छह मेंबर होते हैं, तीन तो RBI से आते हैं और तीन आते हैं गवर्नमेंट से। तो ये यहां पर डिसीजन लेते हैं कि इन्फ्लेशन कैसा रहना है और इन्फ्लेशन का टारगेट कितना है आज के डेट में हमारी कंट्री में। चलिए यह तो आप लोग बताइए, इतनी बार बता चुका हूं, ठीक है। तो क्या रेंज है उसके बीच में आप लोग बताइए, ठीक है। तो चार मेंबर का क्योरम यहां पर होना चाहिए अगर मीटिंग को स्टार्ट करना है। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो गवर्नर है वो तब वोट डालेंगे अगर यहां पर टाई हो जाएगा तो, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो आप लोग याद रखिएगा। अभी यहां पर आगे बढ़ते हैं, एक नया ऑपरेशन चलाया गया जो कि आप लोगों से पूछा भी जा सकता है, इसको बोलते हैं targeted long term repo repo जो ऑपरेशन यहां पर बोला जा रहा है, जिसको टी एल टी आर ओ बोला जा रहा है। ये कब स्टार्ट किया गया? ये RBI के द्वारा 27 मार्च को, यानी कि पहले महीने में इंट्रोड्यूस किया गया है। तो क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में बड़ी frequently. Targeted long term repo rate, ये एक तरीका टूल है लिक्विडिटी इनहेंस करने के लिए सिस्टम में, यानी कि एक तरीके से आप लोग ये समझिए कि अगर पैसा नहीं है बैंक के पास में तो तभी तो बैंक आगे पैसा नहीं दे पाएंगे। तो एक तरीके का टूल है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास में पैसा पहुंच सके, पर्टिकुलरली कॉर्पोरेट बॉन्ड मार्केट के थ्रू, ठीक है, जिससे कि कोविड नाइनटीन के क्राइसिस के साथ में लड़ा जा सके। तो लिक्विडिटी बढ़ाना यानी कि मार्केट में पैसे बढ़ाने का तरीका है यहां पर एक तरीके से targeted long term repo rate, repo operation, ठीक है। अभी इसके थ्रू यहां पर पचास हजार करोड़ रुपए RBI ने इन्फ्यूज किए हैं बॉन्ड की फॉर्म में, एनबीएफसी और माइक्रो फाइनेंस इंस्टीट्यूशन के थ्रू मार्केट में पहुंचाए हैं। नेक्स्ट राउंड क्या होगा वो इंटरेस्टिंग होगा देखना, वो देखा जाएगा। अभी यहां पर जो कट किया गया है, दूसरी साइड में सिमिलर रिड्यूस भी किया गया, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा इन्फ्यूज कर दिया गया है। तो 25 बेसिस पॉइंट जो है वे 3.75 यहां पर हो गया है, जो अभी यहां पर इन्फ्यूज भी किया है एक तरीके से। ये क्या किया गया यहां पर इसके द्वारा जो रेपो रेट है, रेपो रेट नहीं यहां पर सॉरी ये रिवर्स रेपो रेट है, ठीक है, ये रिवर्स रेपो रेट आप लोग यहां समझिए, मैंने अभी आप लोगों को बताया भी था।
रिवर्स रेपो रेट यहाँ पर ये ब्लू वाला है, यानी कि हमेशा आप लोगों को नॉर्मली ये जो है इसका मतलब ये होता है कि जब RBI पैसे लेता है बैंक से, ठीक है, यानी कि वापस पैसे लेता है, तो इसके अंदर यहाँ पर कट कर दी गई है, ठीक है। तो एक ये भी तरीका आप लोग यहाँ पर देखते हैं लिक्विडिटी बढ़ाने और घटाने का, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखिएगा। अब थोड़ा सा यहाँ पर समझ लेते हैं, 6.9 लाख करोड़ आज के डेट में पार्क है RBI के पास में ऑन अप्रैल 15, ये यहाँ पर बताया जा रहा है इतना पैसा RBI के पास में है। तो इस तरीके से अगर यहाँ पर ये चाहे तो हेल्प कर सकता है अलग अलग तरीके से, बैंक की हेल्प कर सकता है ताकि उनके पास में लिक्विडिटी पहुंच जाए, एक तरीके से जो बोरोवर है उन तक पैसा पहुंच जाए, ठीक है। तो RBI तो अपना काम करे, तो गवर्नमेंट अब यहां पर और अपना काम कर सकती है अपने हिसाब से, क्योंकि RBI ने जितना काम करना था RBI काम कर ही रहा है, अब गवर्नमेंट कितना काम करेगी यहां पर। तो स्कीम क्रेडिट एश्योरेंस जो यहां पर RBI इसके गवर्नमेंट के द्वारा स्टार्ट की गई थी वो और ज्यादा यहां पर उसको आगे बढ़ा सकती है। इसी के साथ में जो वेज एंड मीन्स वाला, ये मैंने न्यूज एनालिसिस वाली वीडियो में आप लोगों को पढ़ाया था, तो यहां पर बोला जा रहा है कि सिक्सटी परसेंट के करीब जो है यहां पर जो बेसिकली वेज और मीन्स वाला इसको बढ़ा दिया गया है। इसका मतलब क्या है, राज्य जो है अब कहीं से भी उधारी ले सकते हैं 60% तक का, ताकि कोविड नाइनटीन के साथ में लड़ सकें, ठीक है। तो स्पेशल रीफाइनेंसिंग जो पचास हजार करोड़ रुपए ये अभी यहां पर बात की जा रही है नाबार्ड, सिडबी और जो यहां पर नेशनल हाउसिंग बैंक है उनको यहां पर दिया जाए ताकि एक अच्छी खासी इकोनॉमी के अंदर एक्टिविटी बढ़े। तो सेंट्रल बैंक ने अपना काम कर दिया है, अब गवर्नमेंट कितना काम करेगी ये बातें देखने वाली होगी, ठीक है। तो ये था इसके बारे में आर्टिकल जो कि आप लोगों को पता होना चाहिए। और बाकी मैप बेस्ड क्वेश्चन आप लोगों से पूछा गया था लास्ट टाइम, ये था लेक ओंटेरियो के बारे में। तो पांच ग्रेट लेक जो है साउथ अमेरिका के अंदर, उनमें से एक लेक है ओंटेरियो और इसका मतलब होता है ब्यूटीफुल लेक, ठीक है। तो कौन सा आंसर सही है? ए में बोला गया वन ओनली, बी में बोला गया टू ओनली, सी में बोला गया बोथ वन एंड टू, डी में बोला गया नाइदर वन नो टू। तो सही आंसर क्या है? A B C F D. सही आंसर है डी, कोई सा भी सही यहां पर नहीं है, क्योंकि पहली जो स्टेटमेंट है यहां पर साउथ अमेरिका बोला गया है, तो ये साउथ अमेरिका नहीं है, ये नॉर्थ अमेरिका है, पहली तो बात ये हो गया। दूसरा जो यहां पर बोला गया ओंटेरियो का मतलब होता है ग्रेट लेक, ना कि ब्यूटीफुल लेक, ठीक है। और ये कहां कहां पर है इसको आप लोग देख लीजिए एक बार, फिर आप लोग यहां पर समझ पाएंगे। लेक ओंटेरियो, ये यहां पर लेक आप लोगों को देखने को मिलेगी, जो कि ऊपर कनाडा है और नीचे है यूएसए। तो यूएसए और कनाडा के बीच में है लेक ओंटेरियो, ठीक है। तो यहां पर क्यूबिक जो बेसिकली कनाडा के अंदर है और न्यूयॉर्क, इसके बीच में आप लोगों को देखने को मिलेगी और बीच में से बाउंड्री गई हुई है। पांच लेक है जो कि कई बार आप लोगों को बता चुका हूं, लेक सुपीरियर, लेक ह्यूरोन और लेक एरिक। ये चार लेक तो हैं, दोनों के बीच में डिवाइड होती है, और पांचवी लेक है लेक मिशिगन, ये कंप्लीटली यूएसए के अंदर में है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अगर आप लोगों से बने तो कंफ्यूज आप लोगों को नहीं होना है। तो ये था आज का डिस्कशन। एक आर्टिकल आज का आप लोगों को बचा है, वो आर्टिकल कल डिस्कस करेंगे मॉर्निंग में। इसी के साथ में कुछ आर्टिकल पास्ट के भी आप लोगों के बचे हुए हैं, उनको इकट्ठा करके कल मॉर्निंग में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये था आज का डिस्कशन। अगर लेक्चर पसंद आया तो लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कीजिएगा और शेयर भी नहीं करना है। और कमेंट बॉक्स में ये जरूर बताइएगा कि डिसलाइक क्यों किया है, ताकि आने वाले टाइम में इंप्रूव किया जा सके। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।